मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. देश में किस तरह से अजान और नमाज पर घमासान मचा हुआ है ये किसी से छिपा नहीं है, मगर रमज़ान के शुरुआत होते ही कई जगहों से ये खबर सामने आई कि तरावी नमाज पढ़ने से रोका जा रहा है, लोगों को नमाज अदा नहीं करने दिया जा रहा है। जिसमें एक जगह ऐसी भी थी पलावा लोधा, यहाँ पर भी तरावी नमाज पढ़ने से रोक दिया गया था। मगर गृह निर्माण मंत्री जितेंद्र आव्हाड ने इस मामले को गंभीरता से लिया और मंगल प्रसाद लोधा से इस पर बातचीत कर यहाँ के रहने वाले सभी लोगों को रमज़ान के महीने में यहाँ पर फिर से तरावी नमाज पढ़ने की इजाज़त दिलाई। और यहाँ के तमाम मुस्लिम लोग गृह निर्माण जितेंद्र आव्हाड का इस काम के लिए शुक्रिया अदा कर रहे हैं और साथ ही उनके सम्मान सत्कार के लिए कल शमीम खान के बंगले पर ये सभी लोग पहुँचे थे, मगर किसी काम से गृह निर्माण मंत्री जितेंद्र आव्हाड बाहर गए हुए थे, वो वहाँ नहीं पहुँच पाए। और इन लोग सभी लोगों ने शमीम खान का भी शुक्रिया अदा किया, साथ ही शमीम खान का भी सम्मान सत्कार किया है। वहीं शमीम खान ने भी बताया कि जिस वक्त पलावा में नमाज और तरावी पढ़ने से रोका जा रहा था, ये बड़ा ही गंभीर मामला था, किसी के समझ में नहीं आ रहा था कि क्या किया जाए। लेकिन गृह निर्माण मंत्री जितेंद्र आव्हाड के प्रयासों से यहाँ पर एक बार फिर तरावी नमाज अदा करने का लोगों को मौका मिला।